चैप्टर फूर देख रहे हैं मोशन इन अ प्लेन त्री गर्ल्स स्केटिंग और अ सर्कुलर आइस ग्राउंड आफ रेडियस 200 मिटर एक सर्कुलर आइस ग्राउंड है इसका रेडियस दिया हुआ है 200 मिटर तीन लड़किया है पॉइंट पी से ये स्टार्ट कर रही है क्यों तक आती है डियमेटरिकली अपोजेट है इसके और अलग अलग पात लेती है पी ने ये वाला पात लिया किसी ने ये पात लिया, किसी ने ये पात लिया तीन पात है, एक, दो, तीन magnitude क्या है displacement का, इन तीनों के लिए और for which girl is this equal to the actual length of the path skated तीनों का बताना है कि displacement क्या है और किस किस लड़की खा जो path length है, वो displacement के बराबर है अलग देखें, तीनों का कोई भी रास्ता हो, ये P से Q की तरफ जा रही है displacement होता है, shortest distance, यानि कि ये distance तो ये जो girl है, ये बीच वाली इनका displacement के बराबर होगा तो displacement क्या है ये minimum distance है initial और final position का तो इस case में जितने भी लड़किया है वो start तो P से कर रही है और पहुंच रही है Q पे तो तीनों का जिस displacement है, वो बराबर है यानि कि radius के बराबर है 200 meter अब 200 meter radius है तो diameter कितनों का 2 into 200 यानि कि 400 meter यानि कि जो magnitude है displacement का हर एक लड़की के रही 400 meter है और जो B है जिनोंने ये path लिया है उन्होंने उनका actual path lengthy displacement के बराबर है एक cyclist है जो cycle चला रहे है start हो रहे है वो से वो से start हो रहे है एक circular park है जिसका radius दिया हुआ एक किलोबिटर वो कहां पर पहुँचते है edge P P of the park और उसके बाद यहां आते है यहां से और उसके बाद यह circumference की का जो परीदी है उसकी तरफ चलने लगते है और return करते है center O पे Q से तो वो यू जाते हैं यू चलते हैं वो आपिस चले आते है round trip में इनको समय लग रहा है 10 minute आपको इनका net displacement निकालना है average velocity निकालनी है और average speed निकालनी है तो पहली चीज यह है कि समय का अंतराल दिया हुआ है 10 minute दूसरा यह दिया हुआ है कि distance भी दिया हुआ है एक किलोमेटर इसका radius है अगर total ले कुल में लागे तो कितना circumference होता है 2 pi r तो यह एक चौथा ही है तो 2 pi r by 4 यतना distance यह नहीं लेंगे r plus r 2 pi r by 4 plus r plus r यह पूरा अंनों ने pathland cover किया तेकि पहरी चीज है net displacement शुरुआत की इनों ने और दूआर वापीस आ गए इसका मतब net displacement 0 हुआ अब आगे बढ़ते हैं displacement है वो क्या होता है initial or final position के बीच में दूरी यहाँ पर cyclist सहाब क्या कर रहे है चलतो रहे है यह और वो से लेकिन ऐसे पहुँचते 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 यह वापीस आ जा रहे है 10 मिनित में तो net displacement इनका हो गया 0 average velocity क्या होती है जो displacement है net divided by time अब चूंकि यह 0 दिया हुआ time कितना भी रहे यह आएगा 0 यानि कि net displacement 0 है तो average velocity आजेगी 0 अगर average speed निकाल नहीं है तो total pathland देना पड़ेगा यानि 2 pi r by 4 plus r plus r यानि कि 2 pi r हर जगा r की जगा 1 रिख दीजे आप तो 1 1 1 यहार रग दिया total pathland कितना हो गया op p q और q op और q तो radius ही है बाकी 2 pi r by 4 जोर दीजे इनको pi को 22 by 7 रख लीजे या 3.14 रग दीजे आपका 3.570 km आ जाएगा कुई मिलाखे जो समय ले रहे है 10 मिनिट 10 को 60 से डिवाइड करिए यारे 1 by 6 आवर अब speed निकालनी है तो total pathland आपका इतना आ गया है ये वाला number और time हमने 1 by 6 निकाला दुरों को डिवाइड करिए 21.42 ये आपकी average speed आ जाएगी on open ground motorist follows a track that turns to his left by an angle of 60 degree after every 500 meter एक open ground है अब motorist साब जो motor चला रहे हैं वो एक ऐसा track follow करते हैं जो हर एक 500 meter के बाद left बुट जाता है angle 60 degree से starting from a given turn किसी turn से कर start करें तो आपको displacement बताना है इनका 6th 3rd, 6th और 8th turn में और compare करना है आपको magnitude with displacement का जो वो total path रहन कवर करेंगी हर एक case में तो यहां से शिरुवाद करते हैं किसी भी point से शिरुवाद कर सकते हैं बस आपको यह देखना है कि यह अगर यहां पर है तो कुछ यह दूरी चलते हैं पार 100 meter उसके बाद यह सीधा 60 degree पे मुड़ जाते हैं left में फिर 60 degree मुड़ जाते हैं दूसरा turn यह हुआ थर्ड turn यहां हुआ तो S पे थर्ड turn ले रहे हैं इसी तरी की से थर्ड 4, 5, 6 6 turn यह हुआ और 6, 7, 8 8 turn यह हुआ तो magnitude क्या होगा displacement का अगर हम इस P और S की बात करें क्योंकि यह थर्ड turn यहां से ले रहे हैं इन दुनों को जोड़ दीजिए आप इन points को यह होगा आपका shortest decision के भी के तो यह कितना हो जाएगा आपका 500 यह 500 और यह basically VP और PV और VS अब यह 500 meter है यह भी 500 meter है अगर आप देखें इसको और इसको join करदू center से यह भी 500 meter होगा यानि कि एक तरीके से radius कह सकता हूँ radius करना ठीक नहीं होगा क्योंकि यह circle नहीं है बट still यह जो distance होगा हर एक center का किसी भी point से वो 500 meter होगा अगर हम इसको ध्यास से देखें कि यह 60 degree बना रहा है और यह भी 60 degree है पुरा और total path length कितना होगा यहाँ से यहाँ तक यहाँ से यहाँ तक यहाँ से यहाँ तक यह 3 हम जोड़ लेंगे पर यह 500 500 500 500 500 500 500 500 होगा अब 6 turn यह कहाँ पर लेंगे जैसे मने बताए है P ते लेंगे P के लिए कितना displacement करेंगे अब देखिए P से शुरुआत के इन्हों ने फिर P पर दुवारा आ गए इसका मतलर displacement तो 0 हो गया तो displacement इसको 0 कर दीगे लेकि टोटल path length कितनी होगी क्योंकि hexagon मिल गया पुरा तो 6 side एक, दो, ती, चार, पाँच, छे, छे, साइट तो 500 को छे बार अब हमको यहां से आना तक यह distance तो यह हो गया यह P Q प्लस Q R या फिर और भी जोड़ेंगे भी क्योंकि distance तो और चल गये है पहले मैं बात करता हूँ displacement की displacement का मतलब यह है कि P से लेकर Q तक कितना distance लो तो यहां पर यह है पुरा cost यह पुरा 60 है अगर आपको cosine वाला formula यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे कि यह जो distance आएगा वो होगा P स्क्वेर प्लस यह वाला P Q स्क्वेर प्लस Q R स्क्वेर प्लस 2 इंटू P Q इंटू Q R cost 60 क्योंकि यह पुरा angle 60 लिगा यहां से हम यह displacement लिकालेंगे P R जो कि तो बीटा कैसे निकालेंगे आप बीटा निकालेंगे आपको थोड़ा साइस में एक diagram में बनाता हूँ आपको यह बीटा चाहिए यह angle बतलब यूज़ angle चाहिए तो उसके लिए हम क्या करेंगे यह triangle कुछ इस तरीके से है इस तरीके से अब देखेगा कि मेरे पास यह तो 60 degree है तो यह QR है तो यह कितना हो जागा QR cos theta यह total कितना हो जागा PQ plus QR cos theta और यह कितना है हमारे पास अगर हम perpendicular drop करें इसको तो यह perpendicular भी हम निकाल सकते हैं तो यह जो चीज निकाल लगी हमने 500 sin 60 5 plus divided by 500 plus 500 cos 60 कि यह वाला होगा आपका यह वाला होगा आपका cost component इस जगापे हमने निकाला cost component को और यह वाला cost component था तो इसके साथ जोड़ इया यह वाला का sign component होगा यानि कि QR का QR sign beta PR sign beta और यह PQ plus QR Q और यह भी आप point माले है इसको इसको इससे add करिए जो आप यहां देख पा रहे हैं, उपर वाला साइन टम है, नीचे वाला कॉस्टम है, इसके साथ हमने 500 जोई दिया, यानि बीटा आया 10 इंवर्स दिस, इसका पूरा जो की 30 डिग्री आया, जो magnitude है displacement का वो 66.03 है, एंगल आपका 30 डिग्री आया, टोटल पाथ लैंड कितना हो यानि कि पूरा चकर कितना हो गया, 6 into 5 हैंने, फिर और PQ और QR, दो और चले, तो कुन में लाकिया हो गया, यह 4000, तो जो magnitude और displacement और total path length है, 3rd, 6th और 8th वो हमने निकाला, वो इस table में दिया हुआ है, एक passenger है, जो आ रहे हैं नए town में, उनकी इच्छा है कि वो जाएं, स्टे स्टेट वोट से जाएं, एक जो cab वाली साहाब है, थोड़े से dishonest है, वो क्या करते हैं, कि वो एक circuit जैसे path में, जो कि 23 km लंबा है, वो लेके जाते हैं उनको, और 28 मिनिट लगते हैं, आपको बताना है, average speed क्या है, टैक्सी की, और magnitude क्या है, average velocity का, और क्या यह दोने equal है, तो हुआ यह कि total distance, जो cab मैं के current लिटे ट्रावल किया हुआ है, 30 km, total time है 28 मिनिट, 28 मिनिट क्योंकि की किलो में दिया हुआ, तो 28 को साथ से डिवाइड कर दीजा, आवर में आ जाएगा, तो average speed क्या हो गए टैक्सी की, कितना total distance ट्रावल किया, और कितना time यहाँ पर आ गया, तो displacement कितना हुआ, 10 km, और time उतना, 28 मिनिट ही लगा, तो 28 बाइ 60, तो 21.43, जो दोनों physical quantities है, यह equal नहीं है, average speed जादा है, average जो velocity है वो कम है, पानी गर रहा है vertically, speed इसकी दीए है 30 मीटर पर सेक्ड, एक महिला है, वो एक bicycle चला रही है, उनकी speed है 10 मीटर पर सेक्ड, और यह चला रह ही है, north से south direction में, आपको बताना है कि कि direction में उनको umbrella पकड़ना चाहिए, ताकि वो भीगे ना, सवाल कुछ इस तरीके से है, कि पानी इस तरीके से गिर रहा है, अब इसके लिए आपको north, south, east, west, एक में बनाना पड़ेगा, लेकिन अब क्या है कि यहाँ पर north, south direction, इस rain का हम तो अगर हम इस rain को VR मानें, और इनकी cyclist जो है, उनका north, south direction में कुछ इस तरीके से मानें, तो VC हमारा velocity cyclist की हो गई, ऐसी, और velocity इनकी VR इस तरीके से हो गई, vertically हमें ने बता दिया, और women जो है, वो इस तरीके से north, south direction में अपना speed hand की, तो अब छत्री कैसे पकड़ेगे, तो छत्री पकड़ने का जो तरीका होगा, अगर उनको परसात से बचना है, तो relative velocity देखनी पड़ेगी, रेन की क्या है, तो यह अगर V हमको निकालना है, यह VC है, ज़रा इसको minus कर लीजे, क्योंकि यह इस direction में जा रही है, minus करेंगे तो यह direction होगा, minus VC, यह VR है, तो यहाँ पर यह भी क्या बनेगा, VR plus of minus VC, यानि VR plus of minus VC, यानि 30 plus of minus 10, यानि की 20, और 10 theta क्या होगा, यह angle क्या होगा, यह होगा VC, यह by VR, यानि की 10 बटे 30, theta निकालेंगे 10 inverse 1 by 3 जाएगे, तो यह आपका 18 डिगरी आएगे, यह जो महिना है, उनको humbrilla पकड़ना पड़ेगा, towards south, एंगल क्या होगा, करुबन 18 डिगरी, वर्टिकल के साथ, एक साहब है, वो swim कर सकते है, उनका speed दिया हुए, चार किलोमेटर प्रति घंटा, still water, कितने, कितना समय यह ल परावर, और जो strokes है यह जो वो तैर रहे हैं, वो normal लगा रहे हैं, जो river current है उसके against, how far down the river does he go when he reaches the other man, अब क्योंकि बरसा, पानी भी आ रहा है, वो तैर भी रहे हैं, तो कुछ वो उनका displacement उसके कारण हो जाएगा, तो कितनी दूरी पे हैं, वो बदाना है आपको, उसको ब जो साब तैराख है, उनकी speed दी हुई है, चार किलोमेटर परावर, width है river की एक किलोमेटर, तो यहां से आतक इसकी width दी हुई है, एक किलोमेटर, इधर से इधर तक, time taken to cross the river, पहली चीज़ तो समझे, इनको समय कितना लगेगा, वो यहां पर आपको, width है river की एक किलोमेटर ह speed कितनी है river की, चार किलोमेटर, तो एक बड़े चार, यह आपका आजएगा, साथ बड़े चार, इसको minute में कर दीजिए, साथ मरसे मने लाए कर दीजिए, पंदर मिन्ट हो गया, अब देखिए कि यहां से आतक इस तरीके से जाने की कोशिश कर रहे है, लेकिन पानी तो इस speed of river, 3, वह time कितना है, time आपने देखा, पंदा मिन्ट, जब 1 by 4 भी ले सकते हैं, ऐसी बात नहीं, तो 3 into 1 by 4 करी है, तीन बड़े चौथाई किलोमेटर हो गया, अगर इसको meter में change करना है, तो 750 meter आजएगा, यह आएगा आपका, हार्बर है, और इस हार्बर में जो wind flow करी है, उसकी speed है 72 km प्रति घंटा, और जो flag है, मास्ट, इस board पे जो anchor है, हार्बर में, वो flutter मतलब वो फैरा रहा है, along any direction, north-east direction, यदि board स्टार्ट होती है, speed 51 km प्रति घंटा पे, north में, तो आपको direction बताना है, flag का, जो mast, board के mast पे लगा हुआ है, तो इसको कुछ इस तरीके समझिये कि, velocity पहले हम समझते हैं, board की हमको दी हुई है, 51 km प्रति घंटा, velocity जो wind की दी हुई है, वो 72 km प्रति घंटा, और जो flag है, वो जो फैर रहा है, वो north-east direction में है, तो इस direction में है, ये north है, ये east है, ये आपको बताया गया है कि any direction में है, तो north इस direction में हो गया, इसका मतलब wind कुछ इस तरफ भह रही है, तभी तो north इस direction में भहर आए, इसका मतलब ये है कि north इस direction में हवा भहेगी, तो वहीं वो flag उड़ेगा उस direction में, अब जो ship sail होगा North की तरफ अगर इस तरफ sail होगा तो flag इसी direction में जाएगा लेकिन relative velocity क्या होगी अगर मैं VB boat की मानूँ और VW अब के wind की मानूँ तो relative velocity क्या होगी wind की with respect to boat VWB क्या हो जाएगा जो VW और VB relative velocity होगी लेकिन पहले मैं इसमें angle की बात कर लो angle क्या होगी angle देखे कुल में लाख है आपका एक 90 degree बन रहा है कोण और 45 degree बन रहा है कोण और अगर मैं इसकी बात करूँ 10 beta की है अगर मुझे ये beta निकालना है ये align दाल तो ये कितना आएगा 10 beta निकालने के लिए 51 sign 90 plus 45 अब हमने construction किया देखे ये जो VB है ये VW है VB को सरा opposite direction में किया हमने minus V अब ये जो angle है पुरा का पुरा यहां से यहां तक क्योंकि मुझे पता है कि ये 90 degree है ये मुझे पता है कि नॉर्थ-East जो होता है अगर ये नॉर्थ है ये East है North East 45 degree होता है तो ये 40 है ये पुरा 90 है 90 plus 45 तो यहां से आया लेकिन अगर मुझे 10 बीटा निकलना हो ये एकदा निकालना हो तो मैं कैसे निकालूगा इसका formula हम थेयोरी में भी देख से चुगे है तो इसके लिए हम क्या करेंगे 51 sign 90 plus 45 और 72 plus 51 cos 90 plus 45 यहां value रख दीजिए आपका बीटा आजागा 10 inverse 1.003 है तो 45.11 अब जो angle है East direction के respect में क्या होगा आपको इसको 45 degree से माइनस करना पड़ेगा तो 45 degree से माइनस करेंगे ये भी 45 है 0.11 degree जो फ्लाइग है वो flutter करेगा almost क्योंकि 0.11 degree इसके साथ आ रहा है East direction के साथ almost East direction में ये फैर रहा होगा एक ceiling है long hall की वो 25 मिटर लंबी है आपको बताना है क्या maximum horizontal distance होगा जिससे हम ball को थो करेंगे जिस एक speed 40 मिटर पर second can go without hitting the ceiling of the hall अब ये है ये 25 मिटर हाइट आपको दी हुई है तो इसका अगर diagram आपको उता सको इस तरीके से 25 मिटर हाइट है आपको maximum horizontal distance बताना है जिससे ball को थो किया जाए speed 40 मिटर पर second है can go without hitting the ceiling of ceiling of the hall ceiling को नटच करें maximum distance कितना चला रहा है तो speed आपको दी हुई है 40 मिटर पर second maximum height दी है 25 projectile motion की बात हो रही है maximum height जो body जिसको angle theta से हम भेजेंगे वो है h equal to u square sin square theta by 2g आपको h दिया हुआ है u दिया हुआ है theta आपको अभी पता नहीं है 2 into g 9.8 इसका मतब sin theta यहां से निकल के आएगा अगर sin theta निकालना है तो sin inverse कर देंगे तो अगर आप sin inverse देखेंगे 33.60 angle आ रहा है अब range की बात हो रही तो horizontal range होता है u square sin 2 theta by g theta अभी भी हम निकाल चुके है theta अभी हम निकाल चुके इसको यहां रख देंगे u हमको पता है 40 square और यह सारी value रखके हम देखेंगे कि आपना 150.53 meter आएगा एक क्रिकेटर है वो बाल को थो कर सकते है maximum horizontal distance 100 meter तक कितना high कितनी दूरी मतलब vertically कितना दूर यह above the ground यह अब उस बाल को फेक सकते है तो maximum horizontal distance जो आपको दिया हुए 100 meter अब यह इनका कहना है कि अगर maximum horizontal distance आपका 100 meter है तो क्रिकेटर जो बाल थो करेंगे maximum horizontal distance कवर करने के लिए वो किस पे करेंगे 45 degree angle पे हम जानते हैं कि 45 degree है नो होना चाहिए तब यह maximum distance टेवल करेंगा तो जो range है projection velocity रभी दी है उसको किसे तरीके से दिखाए जाता है r equal to u square sin 2 theta by g आपको 100 दिया हुआ है यह theta बने का 45 degree है तो 2 theta कितना है कि 90 degree है तो u square पाज यह आपका 100 आगया यानि कि ball maximum height कब attain करेंगी जब यह इस तरीके से फेका जाएगा अब इस motion के लिए थोड़ा सा अलग formula यूज़ होगा है यानि कि जो final velocity है अगर आप ऊपर फेक रहे हैं तो final velocity किसी point पे जरू हो जाएगी initial velocity किसी फेक ही जाएगी और height कवर की माली जाए h, acceleration रग रहा है minus g नीचे तो v square minus u square equal to minus 2gh g की जगा, बतला a की जगा हमने minus g रहा है अब अब देखिए u square by g अगर मैं इसको थोड़ा सा rearrange करूँ या एक काम करें कि पूरिस इसको सब को मैं को इस तरीके से ले आऊ कि मुझे कही ने कहीं से u square by g नीचे तो मैं अगर इसको rearrange करूँगा तो मैं मेरे पास h equal to मैं यहाँ आपको यह बताना चारा हूँगे final velocity 0 हो जाए इसको 0 कर देजिए तो h क्या आएगा u square minus minus हटा दिए u square by 2 g और u square by g तो 100 ही अब आपने पास उसको यहाँ रख दिजिए by 2 यहाँ रख दिजिए तो half into 100 याने कि 50 मिटर आए एक stone tied to the end of a string 80 meter 80 cm long तो एक पत्थर बंदा हुआ है एक string एक धागे से तो 80 cm long है उसको horizontal circle में घुमाये गया constant speed से यदि इस stone मनाता है 14 revolution 25 second में क्या magnitude है क्या direction है acceleration का इस stone का तो uniform circular motion की बाद चल रही है आपके length दिए हुआ है 80 cm डिवाइड कर देंगे 100 से तो 0.8 meter में आए number of revolution 14 दिया गया है time taken 25 दिया हुआ है frequency क्या होती है number of revolution और कितना time इसने लिया तो 14 बटे 25 यह आपकी frequency आजाएगी angular frequency होती है omega जो की 2 pi into frequency होता है तो 2 into 22 by 7 और यह स्को यहारा तो 88 by 25 आजाएगा तो centripetal acceleration क्या होगा AC omega square r omega square r मतलब इसका square करी है और r से multiply करी है जो की point 8 निकाला तो 9.9 meter per second square आगया और जो direction है centripetal acceleration का वो हमेशे directed होगा string के along और towards the center हर एक point पे एक aircraft है यह horizontal loop perform करता है radius दिया हुआ है एक kilometer और steady speed है इसकी 900 kilometer पर आवा आपको इसका centripetal acceleration और acceleration due to gravity को compare करना है तो जो चीज़ दी है वो लिख लेंगे radius जो है loop का वो है एक kilometer यानिकी यानिकी दुनको डिवाइड करेंगे तो 6.38 आएगा यह कुछ और सवाल हुए इस टॉपिक के अभी हम और देखेंगे तब तक के लिए शुक्रिया, महर्माने आप सबी की